Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज हम बात करेंगे MSc first sem 2022 का question paper है मेरे पास group theory and spectroscopy का। तो 2021 का question paper जो है मैंने आपको वीडियो बना लिया है उसका। तो आप MSc first sem के question paper की मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, तो वहाँ पर जाकर आप सारे सब्जेक्ट के question paper देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि हमारा कितना सिलेबस कंप्लीट हुआ है और कौन कौन से टॉपिक आपको हम आने की संभावना है अगले अगले ईयर में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें है मैक्सिमम मार्क चालीस नंबर का ये पेपर होता है और आपको पासिंग मार्क लाने होते हैं चौदह, ठीक है। तो वो सेक्शन ए में जो होता है आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन दिए होते हैं फाइव, जो कि एक एक नंबर के होते हैं। तो ये तो कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इस पर हम कोई इसमें हम बात नहीं करेंगे। तो हम चलते हैं सेक्शन बी की ओर। तो यहाँ पे देखिएगा आपको दो नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, दो दो नंबर के फाइव क्वेश्चन, ठीक है, जो कि दस नंबर, टोटल दस नंबर के क्वेश्चन दिए जाएंगे आप। दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा। तो यहाँ पर आपको लिखना है शॉर्ट आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर दो देखिएगा, what is axis of symmetry, explain with giving example. तो ठीक है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री का यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है आपसे और इसका जो टॉपिक है मैंने आपको वीडियो बना दिया है, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट है। फिर इसके और में है give the definition of plane of symmetry and giving explain giving example. तो ये वाला भी टॉपिक मैंने आपको कंप्लीट करा दिया है और दोनों टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम देखेंगे थर्ड नंबर का question, give the reason the ice does not give rotational spectra but water vapour does, why. तो ये जो क्वेश्चन है गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको ये टॉपिक रट के जाना है आपको, और ये टॉपिक भी मैंने आपको कंप्लीट करा दिया है। ये सारे क्वेश्चन आपको कहाँ मिलेंगे, MSc first sem spectroscopy के प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो वहाँ पर आपको आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चन पे सारे टॉपिक इसके और में जो है देखिएगा, give the reason the rotating HCl molecule give the uh, rotational spectra but H2 molecule does not, ठीक है। तो ये देखिए ये दोनों जो टॉपिक है क्वेश्चन मोस्ट टाइम भी है, आपको हमेशा एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन रट के जाना है एग्जाम में। फिर फोर नंबर का क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, prove that the symmetrical vibration of CO2 molecule does not give vibrational spectra but but the asymmetrical vibration give the spectra. तो ये भी टॉपिक मोस्ट टाइम भी है और हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं, तो ये टॉपिक हम कंप्लीट करा चुके हैं। उसके बाद में इसका अथवा वाला है, give the reason why the molecules show vibrational even in the lowest energy state. तो ये भी टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। अब फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, Explain Raman spectra with the help of quantum theory, ठीक है। तो ये टॉपिक भी मोस्ट टाइम क्वेश्चन है, रमन स्पेक्ट्रा के बारे में हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं, तो आपको अच्छे से याद करके जाना है। इसके फिर अथवा में देखेंगे give the reason that C O two molecule give rotational, rotational Raman spectra. तो ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस। क्वेश्चन ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सारे आपको जो चारों क्वेश्चन है, मतलब कि क्वेश्चन फोर और क्वेश्चन फाइव के चारों जो क्वेश्चन है सब आपको रट के जाना है। फिर यहाँ पे देखेंगे हम सिक्स नंबर का question, explain the principle of photo electron spectroscopy. तो ये टॉपिक भी मोस्ट टाइम टॉपिक है और हमने इसका जो है टॉपिक कंप्लीट करा दिया है मैंने। फिर यहाँ पे अथवा में दिया है ऑगर प्रोसेस, तो ये वाला टॉपिक मैंने शायद नहीं किया है, तो ये मैं आपको कंप्लीट करा दूंगी। फिर सेक्शन सी देखेंगे जिसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिए रहेंगे, ठीक है। फाइव नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा और पांच क्वेश्चन आपको यहाँ पे कंप्लीट करने हैं, ठीक है। तो सेवन नंबर का देखेंगे हम, giving suitable diagram explain various symmetry element and operation in the molecule, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है ये टॉपिक मैंने शायद आपको कंप्लीट करा दिया है, तो आप अच्छे से देख लीजिएगा। और इसका जो सेकेंड अथवा वाला है, give the definition of a group and discuss various kind of point group, तो ये भी टॉपिक मैंने आपको कंप्लीट करा दिए हैं और मोस्ट टाइम टॉपिक है दोनों। एट नंबर का क्वेश्चन देखेंगे अब, derive an expression for calculation of frequency of rotational spectral lines of a symmetrical top molecule. तो ये भी टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया है शायद, और अगर आपको लगता है कि मैंने कोई टॉपिक नहीं किया है तो आप वो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा, तो मैं जल्दी से जल्दी क्वेश्चन कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी। फिर अथवा में देखेंगे तो देखिएगा मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, अगर आपको शॉर्ट नोट्स है आपके पास तो आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स को हल्के में नहीं लेना है, ठीक है। आपको वो भी याद अच्छे से याद करना है। अगर दो नंबर में नहीं, अगर आप सोच रहे हैं कि ये दो नंबर का आता है तो इसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, तो ऐसा नहीं है। देखिए ये फाइव नंबर में भी इस तरह क्वेश्चन पूछ सकते हैं दो दो करके, ठीक है। मतलब कि छोट शॉर्ट दोनों दो शॉर्ट नोट्स को आपको फाइव नंबर क्वेश्चन भी दिया जाएगा कि इनको लिखो करके, ऐसा कुछ, जैसे कि ये एट नंबर के अथवा में दिया है। Write note write write notes on the following, तो आइसोटोप के बारे में दिया है, आइसोटोप, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और स्टार्क इफेक्ट। तो इस तरह से बहुत सारे आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स जो है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, जो जिसका मैं वीडियो बनाती हूँ, वीडियो में देख लीजिएगा आप, बहुत सारे शॉर्ट नोट्स मैंने बनाए हुए हैं, तो आपको सबको याद कर लेना है। आपको ऐसा नहीं सोचना है कि दो नंबर का है तो एग्जाम में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फाइव नंबर में भी इस तरह के क्वेश्चन दे देते हैं। फिर नाइन नंबर नाइन नंबर का क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे हम, Discuss Morse potential energy diagram. तो ये टॉपिक मैंने कंप्लीट करा दिया है आपको और मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है गाइस, हमेशा एग्जाम में आता है। और यहाँ पे अथवा में देखिएगा पी क्यू आर शाखाएं यानी पी क्यू आर ब्रांचेस और लीनियर हार्मोनिक ऑस्कुलेटर दोनों ही टॉपिक मोस्ट टाइम पे टॉपिक है, तो आपको हमेशा याद करके जाना है इसे। टेन नंबर का क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, what is Raman effect, write the properties of Raman spectral lines. और इसका अथवा में जो दिया है sketch and explain various polarizability ellipsoid for vibration CO two molecule. तो दोनों ही क्वेश्चन मोस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इलेवन नंबर का जो क्वेश्चन देखेंगे जो कि लास्ट है, तो यहाँ पे ग्यारह नंबर में दे दिया है हमको फ्रैंक कॉन्डन प्रिंसिपल के बारे में और application of photo electron spectroscopy. तो दोनों के बारे में आपको क्या लिखना है, यहाँ पे नोट्स लिखना है, ठीक है। फिर अथवा में आया है Auger discuss the principle and working method of Auger electron spectroscopy. तो ये जो ऑगर वाला जो जो क्वेश्चन है मोस्ट आई एम पी है। सो आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया हो। सो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये नोट्स कैसे लगे। और MSc first sem के नोट्स अगर आपको परचेस करने हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे मैं व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दी, तो वहाँ से आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। और अगर question paper की MSc first sem के question paper आपको देखने हैं तो आप प्ले लिस्ट चेक कर सकते हैं। MSc first sem question paper की मैंने अलग से प्ले लिस्ट बनाई हुई है, तो वहाँ पर आप भी आप ये question paper चेक कर सकते हैं। Thank you.